आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ साबुत गवार फली की सब्ज़ी। आपने गवार फली को कई तरह से बनाया होगा और ये ज़्यादा तरीक़ों से नहीं बनती है, बस दो से तीन तरीके होते हैं, पर मैंने सोचा आज कुछ अलग ये साबुत गवार फली की सब्ज़ी बनाते हैं। और गवार फली एक ऐसी सब्ज़ी है, काफ़ी बार हम इसे कम खाना पसंद करते हैं क्योंकि ये हमेशा ड्राई तरीके से ही बनती है। तो आज मैंने सोचा इस तरह से बनाते हैं ना, जो घर में सभी खाना पसंद करें और ये बहुत ही टेस्टी लगती है रोटी या राइस के साथ। उसके लिए मैंने गवार फली ले ली है, ऊपर नीचे से थोड़ा सा कट कर लिया है और इसे पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। उसके बाद एक कढ़ाई रख देंगे, गैस को ऑन करके एक गिलास पानी डालकर एक रिंग रख देंगे और इस तरह से ये जाली वाली यानी होल वाली प्लेट रखकर इस पर हम ये गवार फली डाल देंगे और इसे ढककर हम आठ से दस मिनट तक स्टीम करेंगे, यानी कि आठ से दस मिनट तक इसे हमें बाफ पर रखना है। तो यहाँ पर देखिए आठ से दस मिनट हो गए हैं स्टीम करते हुए, तो ढक्कन को हटा लीजिए और देखिए गवार फली अच्छे से स्टीम हो गई है। तो इसे हम साइड में रख देंगे। अब एक ओखली ले लें या फिर मिक्सर ले लें और ओखली के अंदर ध्यान मैं यहाँ पर डाल रही हूँ चार से पाँच लौंग, आधे इंच अदरक के टुकड़े को बीच से काट कर डाल दें, एक बड़ा चम्मच कच्ची मूंगफली के दाने, इसी के साथ एक चौथाई चम्मच जीरा, तीन से चार हरी मिर्ची और छः से सात लहसुन की कलियाँ छील कर डाल दें। इन सभी को आपको कूटना है, पर कैसे, दरदरा, एकदम पेस्ट नहीं बनानी है। और अगर आप चाहें तो इसे मिक्सर में भी कर सकते हैं, पर उसमें भी आपको क्या करना है, दरदरा पीसना है। पर इससे क्या होता है, ये ओखली में करते हैं ना तो इसका स्वाद और निखर कर आता है। पर अगर आपको थोड़ी सी जल्दबाजी है और अगर आपके पास ओखली अवेलेबल नहीं है तो आप मिक्सर में कर सकते हैं, पर थोड़ा सा दरदरा ही कीजिएगा। देख सकते हैं इस तरह से दरदरा। उसके बाद गैस को ऑन कर ले, फिर से एक कढ़ाई रखते हैं और इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच तेल। जैसे ही गर्म हो जाए तो जो हमने ये दरदरा कूट के रखा था बस वो डाल देना है और इसे एक से दो मिनट तक अच्छे से भूनना है। एक से दो मिनट भूनने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ टमाटर, इस तरह से दो कटे हुए मीडियम साइज़ के टुकड़ों में, और टमाटर को बस एक बार इस तरह से मिक्स कर ले और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो यानी कि बिल्कुल धीमी आंच पर इसे ढककर दो से तीन मिनट तक पकाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो से तीन मिनट हो गए हैं तो ढक्कन को हम हटा लेंगे। टमाटर देख सकते हैं सॉफ्ट हो गए हैं, अच्छे से पक गए हैं। तो तो बस करछी की मदद से इसे हम थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे इस तरह से, और सॉफ्ट है तो काफ़ी इजीली हो जाएगा। उसके बाद स्वाद के अनुसार नमक और इसी के साथ अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। फिर भी मसाले और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। इन सभी को आपको एक मिनट तक पकाना है। उसके बाद ये जो पकी हुई गवार फली है इस तरह से इसके अंदर डाल दीजिए और बस इस सभी को आपको अच्छे से मिक्स करना है ताकि गवार फली के अंदर ये सारे मसाले सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने गवार फली के अंदर इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया है और ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है, चाहे आप इसे रोटी के साथ खाएँ या फिर राइस के साथ, या फिर आप इसे ऐसे भी ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक चौथाई कप पानी। पानी आपको ज़्यादा नहीं डालना है, बस एक चौथाई कप पानी डाल दीजिए। अच्छे से मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद इसे ढककर आपको धीमी आंच पर तकरीबन चार से पाँच मिनट तक पकाना है, पर बिल्कुल धीमी आंच रखिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं चार से पाँच मिनट हो गए हैं, तो बस ढक्कन को इस तरह से हटा ले और एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने मिक्स कर लिया और ये तैयार है बढ़िया सी साबुत गवार फली की सब्ज़ी। ये बहुत ही टेस्टी लगती है, अगर आप वेट लॉस कर रहे हैं तब भी ले सकते हैं, ऐसे ऐसे ही खाएं या रोटी के साथ या फिर पराठों के साथ या राइस के साथ। ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये साबुत गवार फली की सब्ज़ी और मुझे कमेंट्स बताइएगा कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। बहुत ही हेल्दी, सिंपल और टेस्टी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.